आपका है next work, EVS, the word around me, booklet में आप work करेंगे आज, page number 51, 51 में आज आप क्या करेंगे, जो animals हैं, उनका favorite क्या है, वो क्या खाते हैं, क्या खाना पसंद करते हैं, उस दिन आपने क्या किया था, उस दिन आपने सीखा था, animals अपना घर कहा बनाते हैं, कौन-कौन से animal हैं, जो कि अपना house खुद बनाते हैं, और आज क्या आप लिखेंगे, आज आप matching करेंगे, कि कौन-कौन से animal को क्या-क्या खाना पसंद है, उनकी favorite चीज क्या है, जैसे कि मैंने two pictures भी draw की हुई है, mouse and elephant, तो mouse का favorite क्या है, चीज क्या खाता है, उसका favorite क्या है, चीज उसका favorite है, और elephant का favorite, sugar cane, है न, sugar cane मतलब गना, तो बच्चो, ऐसे ही ये work आपको करना है, अपनी booklet में, माई, the word around me, the word around me में भी आप page number 51, ऐसे ही करेंगे, तो बच्चे इसको भी हम कर लेते हैं, बुक में बख, जैसे कि first है picture, elephant की, तो elephant का favorite, sugar cane, गना, और rabbit का favorite, carrot, carrot मतलब गाजर, lion का favorite क्या है, meat, meat उसको बहुत पसंद है, और dog का favorite, bone, bone मतलब हड़ी, mouse, mouse का favorite cheese, paneer, monkey का favorite, banana, ये, banana तो मेरे बच्चों का भी favorite है, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चे, truth में खाना पसंद करते हैं, और साथ साथ में vegetable भी, क्योंकि मेरे बच्चों की height बढ़ जाती है, है न, तो बच्चे आपको इसके साथ साथ में, और एक और booklet में भी work करना है, तो बच्चों इसके साथ साथ में, आपको page number 51 के साथ साथ में, EVS के साथ साथ में, बच्चे आप इस book को भी साथ साथ में complete करेंगे, आपने इसमें कौन-कौन से pages complete किये थे, आपकी यह है workbook, workbook में आपने page number 1010 तक complete कर लिये थे, अब आप करेंगे इसके साथ साथ में टू पेजिस और 1111 and 1212 आप साथ साथ में भी इस booklet को complete कीजिए क्योंकि अब आपको capital letter and small letters अच्छे से आ चुके हैं तो अब आप इसमें easily work कर सकते हैं जब भी अपरी होते हैं तो अपनी इस workbook को भी complete किया गो तो बच्छे आज के लिए इतना काफी था कर हम फिर से आएंगे new work के साथ and new energy के साथ ओके बच्चों बाइबाई